Good morning children. So once again आपके डोंगरे मैम आपके साथ। आज एक स्टोरी जो लेके मैं आई हूँ वो आ, आप लोग जो कार्टून्स देखते हो ना टीवी में, आ, बहुत से बच्चे नाइन्टी परसेंट बच्चे डोरेमोन देखते हैं, लेकिन मैं डोरेमोन लेके नहीं आई हूँ। आज Motu Patlu की एक स्टोरी लेके आई हूँ जिससे जो कि एक लेसन है आप लोगों के लिए। तो चलो शुरू करते हैं। Motu Patlu एक सीरियल है जो Nick चैनल में आ रहा है। ये जो स्टोरी मैंने ली बहुत करीब एक डेढ़ साल पहले आई थी। इसमें मोटू है, पतलू है, झटका, घसीटा, चिंगम, ये सारे कैरेक्टर्स हैं। और इसमें एक विलेन कैरेक्टर है जो कि हमेशा गलत काम करता रहता है। तो स्टोरी शुरू होती है कि जो विलेन है जॉन उसका नाम है, और उसके दो साथी नंबर वन और नंबर टू, ये लोग जगह जगह सेल्फी फ़ोटो खींच रहे हैं, सेल्फी ले रहे हैं। तो उसका एक साथी नंबर वन पूछता है, बॉस आप फ़ोटो ये सेल्फी क्यों ले रहे हो? तो बोलता है, अरे कंपटीशन होने वाला है और उस कंपटीशन का इनाम दस लाख रुपए है। तो नंबर वन बोलता है कि बॉस पेपर में निकला है तो Motu Patlu ज़रूर पढ़े होंगे और वो लोग तो हमेशा जीत जाते हैं। तो ये बोलता हाँ मुझे भी इसी बात की चिंता है, लेकिन देखता हूँ उनको किस तरह हम बुद्धू बनाएं। बोला चलो चलो उनको फ़ोन करते हैं। अब क्या होता है, ये लोग उनको मोटू को फ़ोन लगाते हैं। आप हेलो हेलो, आप मोटू जी बोल रहे हैं? बोलते हाँ हम मोटू बोल रहे हैं। बोलती देखिए एक सेल्फी कंपटीशन होने वाला है और उसमें जो जीतेगा उसको दस लाख का इनाम मिलेगा। आप लोग तुरंत अच्छी अच्छी सेल्फी खींच के और यहाँ हमारे पास ऑफिस में भेजिए। मोटू बोलता अच्छा अच्छा बिल्कुल ठीक है, हम अभी बिल्कुल ट्राई करने जाते हैं। अब मोटू दौड़ के जाता है पतलू के पास, झटका के पास, घस घसीटा राम, चिंगम, सबको इकट्ठा करता है और ये लोग फ़ोटो खींचने के लिए चल देते हैं। वहाँ एक जगह है जहाँ सेल्फी पॉइंट है और वहाँ सनराइज़ और सनसेट बहुत अच्छा होता है। तो वो उस जगह जाते हैं, सेल्फी खींचने की कोशिश करते हैं। पतलू उनको समझाता है, मोटू ये जगह अच्छी नहीं है, ध्यान से देखो, अगर तुमने यहाँ खींची तो कहीं हम गिरे तो बहुत नीचे गिर जाएंगे, हमारी हड्डी पसली भी नहीं मिलेगी। मोटू बोलता नहीं नहीं, हम पूरे प्रिकॉशन के साथ फ़ोटो खींचेंगे। चलो ठीक है, फ़ोटो खींचते हैं, लेकिन किसी तरह उनका पैर स्लिप होता है और वो नीचे गिरते हैं। जैसे ही वो लोग नीचे गिरते हैं तो वो अपना, मोटू के हाथ में कैमरा होता है और वो ऊपर की तरफ उसका हाथ होता है और वो क्लिक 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 करता जाता है और फ़ोटो खिंच जाती है। और उस फ़ोटो में क्या दिखाते हैं कि सारे के सारे एक दूसरे का पैर पकड़ के नीचे गिर रहे हैं और सनराइज़ हो रहा है और उसके पीछे मोटू का चेहरा सन के आगे आ रहा है।
फिर इसके बाद अब पतलू बहुत चिल्लाता है, देखो तुमने मेरी बात नहीं मानी, हमारी फ़ोटो भी ख़राब हो गई होगी और हमारे जान को भी कितना बड़ा रिस्क मिल गया, हो गया। तो अब नहीं, मोटू बोलता नहीं नहीं कुछ नहीं होता, चलो दूसरी जगह लेते हैं। अब फिर दूसरी जगह सेल्फी लेने जाते हैं तो वहाँ एक नदी होती है, उसको बोलते हैं क्रोकोडाइल लेक, लेक होती है, वो लेक के पास जाते हैं और वहाँ फ़ोटो खींचने की कोशिश करते हैं। अब पतलू फिर से समझाता है, देखो यहाँ फ़ोटो मत खींचो क्योंकि ये भी बहुत रिस्की जोन है, पर मोटू नहीं मानता है और वो वहाँ फ़ोटो खींचता है। फिर उनका पैर स्लिप होता है, वो लोग फिर गिरते हैं, लेकिन फिर उनकी फ़ोटो आ जाती है। ऐसे करते करते वो चार पांच फ़ोटो इकट्ठी करते हैं और इसके बाद उसको वहाँ कंपटीशन के ऑफिस में भेजते हैं। अब उनकी फ़ोटो सेलेक्ट हो जाती है और जॉन की फ़ोटो सेलेक्ट नहीं होती है। अब जब उनको बुलाया जाता है कि भाई Motu Patlu जी आइए, आपको आपकी फ़ोटो सेलेक्ट हो गई है, आपकी फ़ोटो बहुत अच्छी आई थी, और वो इनाम लेने जाते हैं। कोने में जॉन के बड़ी ज़ोर ज़ोर से रोने की आवाज़ आती है। तो मैं मोटू बोलता क्यों भाई तुम क्यों रो रहे हो? अच्छा इसका मतलब ये है कि तुमने जो उस दिन फ़ोन आया था तुमने किया था हमको बेवकूफ़ बनाने के लिए? तो हाँ हमने किया था, हमने सोचा कि तुम गिर जाओगे तुम्हारी फ़ोटो अच्छी नहीं आएंगी, पर तुम्हारी तो गिरने के बाद भी फ़ोटो इतनी अच्छी आई है, तुम कंपटीशन जीत गए हो। तो बच्चों सवाल कंपटीशन जीतने का नहीं है, सवाल ये है कि आपने इतना रिस्क उठाया, उन लोगों की तो किसी तरह जान बच गई, वो लोग बड़े लोग थे, अपने को संभाल के ऊपर आ गए, अपने को संभाल के वहाँ से निकाल लिया बाहर। लेकिन अगर हम लोग, जैसे आजकल का बहुत सेल्फी का ट्रेंड बना हुआ है, जगह जगह बच्चे ये भी नहीं देखते हैं कि उनकी जान को ख़तरा है, रिस्क है, इसके बाद भी वो लोग अपना सेल्फी लेने में बिज़ी रहते हैं। कभी इधर नदी के पास, कभी पहाड़ों में, कभी ट्रेन चलते चलते दरवाज़े के पास। तो बेटा ये सारी चीज़ें बहुत ख़तरनाक हैं। हमेशा सेल्फी लीजिए, लेकिन अपने आप को पूरी तरह प्रोटेक्ट करने के बाद सेल्फी लीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही। अपना ध्यान रखिए, घर में रहिए, आपके लेसन्स आ रहे हैं उन लेसन्स की पढ़ाई करिए और सुरक्षित रहिए, अपने पेरेंट्स की हेल्प कीजिए। Okay, bye.